हे गाइस कैसे आप लोग? चलिए आपके लिए एक बार फिर से नया चैप्टर और लेक्चर नंबर वन रेडियो एक्टिविटी का। गाइस चैप्टर नंबर दो मैंने कंप्लीट कर दिया है, इसको भी जल्दी खत्म कर देंगे अगर आप लोगों का साथ रहा। गाइस जैसे कि आपको पता है कि 10 क्वेश्चन लिए जाते हैं, लेकिन मैंने इसमें 20 क्वेश्चन लिए ताकि जल्दी से लेक्चर कंप्लीट हो। चैप्टर जितनी जल्दी कंप्लीट हो जाएँगे उतना ही आपको एंजॉय आएगा और आप लोग भी अच्छे से मेहनत कर लेंगे। इसी वजह से मैंने क्या किया है, इसके अंदर 20 क्वेश्चन लिए। लेक्चर नंबर वन है चैप्टर नंबर थ्री का। चलिएगा भाई, इसके अंदर मैं आपको कुछ बेसिक बात समझाऊँगा, उसके बाद जो होगा एक्चुअल में डिस्कशन चलेगा क्वेश्चंस के ऊपर, उनके आंसर्स लगाएँगे, लेकिन उससे पहले कुछ बेसिक चीजें। बेसिक चीजें हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है यार, क्योंकि अगर बेस अच्छा नहीं होगा इस चैप्टर का तो फिर मजा कहाँ से आने वाला। हालाँकि मैं इन चैप्टर्स को अलग से लंबी लंबी वीडियो डिटेल एक्सप्लेनेशन में समझाऊँगा। फिलहाल तो यहाँ एमसीक्यू चल रहा है, एमसीक्यू को एमसीक्यू के हिसाब से ही समझाया जाता है, लेकिन मैं ये कोशिश करता हूँ कि आपको उनकी थोड़ी बहुत डिटेल बता दी जाए। चलिएगा भाई, यहाँ बात चल रही है इस चैप्टर के अंदर, इस पूरे चैप्टर के अंदर एक चीज का मेन जिक्र है, क्योंकि चैप्टर ही इसी चीज का है, वो है रेडियो एक्टिविटी का। रेडियो एक्टिविटी का मेन जिक्र है क्योंकि चैप्टर ही उसी चीज का, लेकिन थोड़ी सी साइड से चीजें सीख लेते। इसमें एक चीज आई है एक्सरे, दूसरी चीज क्या आई है इसके अंदर रेडियो एक्टिविटी। रेडियो एक्टिविटी, हालाँकि रेडियो एक्टिविटी अपने आप में अपना खुद का ये चैप्टर है, लेकिन इसके अंदर कहीं ना कहीं एक्सरे आया है और डिस्कवरी आई है रेडियो एक्टिविटी की। तो आपको बता दूँ, डिस्कवरी रेडियो एक्टिविटी की डिस्कवरी किसने की थी वो, और इसकी रेडियो एक्टिविटी डिस्कवरी के अंदर साथ साथ में यह भी होता है कि रेडियो एक्टिव पार्टिकल्स जो है, जिनको आप अल्फा बीटा गामा कहते हो, इसकी डिस्कवरी किसी और ने की थी। अगर बात करूँ एक्सरे की, तो एक्चुअल में जो एक्सरे की रिसर्च की थी वो हेनरी रोंटजन ने की थी 1885 में। अठारह में एक्सरे की रिसर्च हो चुकी थी। अब जब एक्सरे की रिसर्च हो चुकी थी उस वक्त सर हेनरी बेकरल, जिन्होंने रेडियो एक्टिविटी की खोज की है, वो एक एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। किस पर एक्सपेरिमेंट कर रहे थे बता देता हूं। वो एक्सपेरिमेंट कर रहे थे यूरेनियम सॉल्ट पर। यूरेनियम सॉल्ट पर एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। वो ये देखना चाह रहे थे कि एक्स किरणों का क्या असर रहता है यूरेनियम सॉल्ट पर, क्या बिहेवियर रहता है यूरेनियम सॉल्ट का जब इसके ऊपर एक्सरे डाली जाती है। लेकिन इत्तेफाकन, तुक कैसा कह दो या इत्तेफाक कह दो, उन्होंने फोटो सेंसिटिव प्लेट रखी हुई थी। हुआ ये कि यूरेनियम सॉल्ट ने अपने अंदर से कुछ किरणें निकाली, कुछ रेडिएशंस निकाली और इस फोटो सेंसिटिव प्लेट पर इन्होंने अपना असर दिखा दिया।
अब ये भाई साहब जिन्होंने एक्सरे की रिसर्च की थी, रोंटजन, वो तो अलग थे। सर हेनरी बेकरल जिन्होंने रेडियो एक्टिविटी की खोज तुक्के से कर दी थी, ये थोड़े हैरान हो गए कि यूरेनियम सॉल्ट ने एक अजब गजब तरीके का बिहेव किया है इस फोटोसेंसिटिव प्लेट के साथ। तो इन्होंने ये सोचा कि यार इस यूरेनियम सॉल्ट ने ऐसा अपने अंदर से कुछ इनविजिबल पार्टिकल्स निकाले जिन्होंने इस फोटोसेंसिटिव प्लेट पर असर दिखाया, उसको इन्होंने कहा रेडियो एक्टिविटी। तो रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? सर हेनरी बेकरल ने। ये भी लिख लेना कहीं, रेडियो एक्टिविटी की खोज, रेडियो एक्टिवता, एक्टिवता की खोज हेनरी बेकरल ने की थी, ने की थी। अब इसकी सन भी देख लो, सन क्या थी? अठारह में एक्सरे के ऊपर रिसर्च हो चुकी थी, इसी के ऊपर बैठ करके ये थोड़ा अपना तशवीश कर रहे थे। तो ये ये, ये इस साल हो गया था, वो हो गया था 80 86। तो 1886 में रेडियो एक्टिविटी की रिसर्च कर ली गई थी सर हेनरी बेकरल के द्वारा। जब ये एक एक्सपेरिमेंट कर रहे थे यूरेनियम सॉल्ट पर एक्सरे के बिहेवियर का, तब रिसर्च हो गई थी। इन्होंने बता दिया कि ये रेडियो एक्टिविटी होती है, लेकिन इन्हें ये नहीं पता था कि ये इसके अंदर से कौन-कौन से पार्टिकल निकलते हैं। तो इसकी जो रिसर्च की थी वो करने वाले थे रदरफोर्ड साहब। रदरफोर्ड, रदरफोर्ड, रदरफोर्ड अपने इनका एक कलीग थे, जिसको आप कहते हैं ना एक तरह से हेल्पर टाइप के, तो इनके एक कलीग थे जिनका नाम था हंस। मैं शॉर्ट में उनको हंस बोलता हूं। तो हंस साहब इनके साथ बैठे हुए थे, वो इनके एक तरह से असिस्टेंट थे हंस, वो इनके साथ बैठ करके एक तरह से हेल्प करते थे चीजों को जानने के लिए। तो उस वक्त क्या था एक्चुअल में, रदरफोर्ड भी शुरुआत में, रदरफोर्ड भी शुरुआत में एक्सरे के ऊपर रिसर्च कर रहे थे, ये भी एक्सरे के बारे में कुछ जानने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन जब इन्हें पता चल चुका था, हालांकि पता तो था, इन्हें पता था कि यार अभी ताज़ा ताज़ा एक डिस्कवरी हुई है जिसका नाम है रेडियो एक्टिवता। तो ये भी क्या हुआ, इन्होंने भी अपना एक्सरे वाला काम छोड़ करके रेडियो एक्टिविटी में लग गए, क्योंकि ये एक्सरे के अंदर से भी निकलने वाले पार्टिकल्स को काउंट करना चाह रहे थे। अब इन्होंने सोचा जब रेडियो एक्टिवता हो चुकी है, रिसर्च रेडियो एक्टिवता की रिसर्च हो चुकी है, इसके अंदर से भी कुछ इनविजिबल पार्टिकल्स निकलते हैं, तो क्यों ना मैं उनकी काउंटिंग में लग जाऊं। तो एक्चुअल में रदरफोर्ड और उनके असिस्टेंट दोनों के दोनों इस चीज की काउंटिंग में लग गए कि जो रेडियो एक्टिव पदार्थ है उससे निकलने वाले जो पार्टिकल है वो कितने हैं।
अब इसी दौरान एक्चुअल में जब वो एक्सपेरिमेंट कर रहे थे तो उन्होंने अलग अलग तरीके के फोटो सेंसिटिव प्लेट पर भी उन्होंने उसको भी रख करके एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने अब ऐसे ऐसे कमरों के अंदर भी गए जहाँ पर बिल्कुल अंधेरा था, फोटो सेंसिटिव प्लेट पर हल्की सी, है ना, चमक पड़ रही थी, जैसे जैसे पार्टिकल्स पड़ रहे थे, काउंट करने की कोशिश की। काउंट करते वक्त उन्होंने फिर उसी दौरान मेटल की एक फॉइल ली और उस पर एक्सपेरिमेंट किया। एक बच्चे ने कमेंट भी किया था मेरे पास, बताऊँगा उनका कमेंट किया था, पहले इस वाली बात को समझ लेते हैं। तो मेटल की फॉइल थी गोल्ड फॉइल, गोल्ड फॉइल पर भी उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने देखा कि यार स्कैटरिंग हो रही है, जो पार्टिकल्स निकल के जा रहे हैं रेडियो एक्टिवता के अंदर, रेडियो एक्टिव पार्टिकल्स जो हैं एक्चुअल में उनकी स्कैटरिंग हो रही है जब वो उस फॉइल से पड़ रहे हैं। अब वो फॉइल थी गोल्ड फॉइल, तो गोल्ड फॉइल पर रिसर्च चल रही थी, लेकिन रिसर्च एक्चुअल में वो काउंटिंग की कर रहे थे, वो गिनना चाह रहे थे कि कितने रेडियो एक्टिव पार्टिकल निकल रहे हैं। इसी दौरान उन्हें पता लगा कि यार इसके अंदर से तीन तरह के पार्टिकल्स निकलते हैं, एक का नाम रखा अल्फा, दूसरे का नाम बीटा और तीसरे का नाम गामा। तो अल्फा बीटा गामा की खोज रदरफोर्ड को जाती है, रदरफोर्ड ने इसकी खोज कर ली, खोज उसी दौरान हुई। अब जब वो गोल्ड फॉइल पर एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, स्कैटरिंग हो रही थी, तो उन्होंने यार ये जाना कि यार ये स्कैटरिंग क्यों हो रही है, स्कैटरिंग का रीजन क्या है, क्यों ये प्रकीर्णन हो रहा है, ये जो अल्फा, जो इसमें से अल्फा बीटा गामा, अब जो चूँकि वो जान चुके थे कि ये अल्फा हीलियम न्यूक्लियस है, ये बीटा बीटा है, ये गामा है, जब ये जान चुके थे तो उन्होंने देखा कि यार ये जो अल्फा रेज हैं ये स्कैटर्ड क्यों हो रही है। इसके थ्रू उन्होंने पता लगाया कि जो एटम होता है वो मैक्सिमम खोखला होता है, और मैक्सिमम खोखला होने के साथ साथ पूरे एटम का जो द्रव्यमान होता है वो छोटे से स्पेस में होता है जिसको न्यूक्लियस कहते हैं। तो न्यूक्लियस की खोज भी रदरफोर्ड ने की, अल्फा बीटा गामा रेज की भी खोज रदरफोर्ड ने की। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट थे जो मैंने आपको बता दिए। अब हुआ क्या, अल्फा बीटा गामा रेज को मैग्नेटिक फील्ड से पास कराया गया, अल्फा बीटा गामा रेज को इलेक्ट्रिक फील्ड से पास कराया गया। फिलहाल मेरे पास इलेक्ट्रिक फील्ड वाला डायग्राम है, उसको आप देख लो। इलेक्ट्रिक फील्ड ये है, पॉजिटिव प्लेट ये लगी हुई है, निगेटिव प्लेट ये लगी हुई है। अब जब इसमें से इसमें से रेडियो एक्टिव पदार्थ के अंदर से निकलने वाली किरणों को पास कराया गया तो ये देखा गया जो बीटा रेस थी वो प्लस की प्लेट की तरफ को थोड़ा सा झुक गई, जबकि अल्फा रेस जो थी वो निगेटिव प्लेट की तरफ को झुक गई और गामा बिल्कुल सीधी चली गई। इससे ये पता चला कि जो प्लस वाली थी वो माइनस की तरफ को अट्रैक्ट होगी और जो माइनस वाली है वो प्लस की तरफ को अट्रैक्ट होगी। इस हिसाब से ये पता लगा कि प्लस की प्लेट को जो अट्रैक्ट होने वाली किरण थी बीटा रेज, वो एक कुछ नहीं एक्चुअल में एक निगेटिव निगेटिव पार्टिकल से मिलकर बनने वाली एक रेज है। अल्फा रेज जो कि निगेटिव प्लेट की तरफ को अट्रैक्ट हुई थी, कुछ नहीं, ये पॉजिटिव पार्टिकल से मिलकर बनने वाली एक किरण है। जबकि गामा रेज ना तो प्लस की तरफ को मुड़ी ना माइनस की तरफ को, ये बिल्कुल सीधी चली गई। इससे ये पता चलता है कि गामा रेज पर किसी तरह का कोई चार्ज नहीं पाया जाता।
क्योंकि मैग्नेटिक फ़ील्ड में भी कोई विक्षेपण नहीं आया इसके पाथ में और ना ही इलेक्ट्रिक फ़ील्ड में इसके पाथ में कोई विक्षेपण आया। तो ये अल्फ़ा बीटा गामा रेस के बारे में पता चल जाएगा। अब एक्चुअल में होता क्या है, ये रेडियो एक्टिवता जो है, जिसको आप कहते हो रेडियो एक्टिविटी, ये एक न्यूक्लियर फिनोमिना है। कौन सा फिनोमिना है? न्यूक्लियर। ये एटम के न्यूक्लियस से होता है। ये जितने भी किरणें निकल रही हैं, अल्फ़ा बीटा गामा रेज, ये सारी की सारी एटम के नाभिक से निकल रही है। तो ये नाभिकीय फिनोमिना हो गया। कौन सा फिनोमिना हो गया? नाभिकीय फिनोमिना हो गया। इंपॉर्टेंट बात है ये। अगर आपसे कोई ये कहे कि नाभिक के चारों तरफ़ इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे हैं, तो क्या वो इलेक्ट्रॉन रेडियो एक्टिवता शो कर सकता है? तो भाई बिल्कुल नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि रेडियो एक्टिवता अपने आप में एक नाभिकीय गुण है, न्यूक्लियस से निकलते हैं अल्फ़ा बीटा गामा रेज। ये वाली बात आप बिल्कुल ध्यान से समझ लें। बीटा रेस के बारे में बता देता हूं, अल्फ़ा रेस के बारे में बता देता हूं, गामा रेस के बारे में। गामा रेस जो होती है एक्चुअल एक्चुअल में कुछ नहीं है, एक तरह की रोशनी होती है। क्या होती है ये? रोशनी, फोटोन होते हैं जो नाभिक के अंदर से निकलते हैं। कहां से निकलते हैं? नाभिक। नाभिक के अंदर सभी निकल रहे हैं, फोटोन है। और अल्फा रेस क्या होती हैं? फोटोन है तो जाहिर सी बात है इनकी स्पीड के बारे में बात कर लें, तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड की इनकी स्पीड होगी। अगर अल्फा रेस की बात करें तो अल्फा रेस कुछ नहीं, ये हीलियम का न्यूक्लियस है। ये हीलियम का न्यूक्लियस होता है जिसको आप एच ई प्लस प्लस कहते हो या फिर एच ई प्लस टू कहते हो। क्या कहते हो इसको? एच ई प्लस टू या एच ई प्लस प्लस कहते हो। ये बेसिक सी बातें हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगी जब लेक्चर में मैं एमसीक्यू कराना शुरू करूंगा अभी तो। ठीक है, दोनों बातें आपने समझ ली। और जो यहाँ पर बात कर रहे हैं बीटा रेस की, ये बीटा रेस के होते हैं, ये एक्चुअल में माइनस का वन ई जीरो, ये एक तरह के इलेक्ट्रॉन होते हैं जो न्यूक्लियस के अंदर से आते हैं। अब आप कहोगे न्यूक्लियस के अंदर तो कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होता, तो फिर ये कहाँ से आ गए? पूरी की पूरी इसके पीछे की फिजिक्स समझाऊंगा कि ये है क्या। अभी फिलहाल आप ये बात जान लो, ठीक है। इन तीनों की खोज करता किसको जाती है? रदरफोर्ड साहब को जाती है, क्योंकि उन्होंने ही बताया था कि ये भी होती हैं, जो निकलने वाली किरणें हैं वो अल्फा बीटा गामा रेज है। एक चीज यहाँ पर ये लेड का ब्लॉक लिया गया है। अगर किसी बच्चे से पूछूं कि लेड का ब्लॉक क्यों लिया गया है, तो भाई कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। आप अभी जब ये वीडियो इतनी देख चुके हो, अब तो मैं आगे को बता ही दूंगा। देखो लेड का ब्लॉक इसलिए लिया गया है, लेड को आप लिखिएगा पीबी, इसका एटॉमिक नंबर जो होता है परमाणु क्रमांक 82 होता है, जो कि मास नंबर जो होता है वो 207 पॉइंट समथिंग होता है। अब मैं आपको इसकी बात बता देता हूं, लेड जो होता है ना एक्चुअल में एक बड़ा नाभिक है। बड़ा नाभिक होने के साथ साथ ये अपने आप में स्थायी है, स्टेबल है, स्टेबल है, ठीक है। लेकिन जो रेडियो एक्टिव पदार्थ हो, होते हैं वो अनस्टेबल होते हैं, अनस्टेबल होते हैं, उनके न्यूक्लियस के अंदर बहुत ज्यादा अनस्टेबिलिटी होती है, इसलिए वो अल्फा बीटा गामा रेज का एमिशन करते हैं और अपने आप को स्टेबल बनाते हैं। अच्छा, वो जब अल्फा बीटा गामा रेज का एमिशन कर रहे होते हैं तो अपने आप को कहां लाकर रोकते हैं? अपने आप को लाकर रोकते हैं वो लेड पर, क्योंकि लेड जो है वो स्टेबल है बड़े एटम के अंदर। ये वाली बात समझ लेना। जब ये स्टेबल है तब इसके अंदर रखा गया है ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट, जिसके अंदर से अल्फा बीटा गामा रेज निकलनी थी। आपने बेसिक बात है काफी हद तक बहुत अच्छे से जान ली भाई, इतनी बेसिक चीजें आपके लिए काफी हैं इस चैप्टर को लगाने के लिए। देखो पहला क्वेश्चन लगाते हैं, चलो चलिए भाई पहला क्वेश्चन लगा लेते हैं। पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे कह रहा है रेडियो धर्मिता की खोज किसने की थी? बता दिया हेनरी बेकरल। रेडियो एक्टिविटी की खोज करने वाले हेनरी बेकरल थे 1886 में। लेकिन अल्फा बीटा गामा रेज किसने रिसर्च की थी वो आपको अच्छे से पता। चलिएगा भाई। अच्छा, इसमें थोड़ी सी और बात जान लें। रोंटजन ने किसकी खोज की थी? एक्सरे। किसकी खोज की थी? एक्सरे। एक्सरे के बाद ये 1885 में एक्सरे के बाद रिसर्च हुई थी किसकी? रेडियो एक्टिवता की। और रदरफोर्ड, रदरफोर्ड ने फिर इसके बाद में रदरफोर्ड साहब आ गए थे जिन्होंने alpha beta gamma rays and nucleus की खोज की थी। समझ गए ना आप? तो ये वाली बात है आप याद। आइंस्टीन की तो बात ही अलग है, इन्होंने E is equal to M C square और बहुत बहुत बड़े सिद्धांत दिए, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी इनकी दी हुई है। अगला क्वेश्चन है रेडियो सक्रियता किसका गुण है? अभी बता रखा रेडियो एक्टिविटी एक्चुअल में ये नाभिक के अंदर से होती है, तो ये न्यूक्लियर प्रॉपर्टी है। तो नाभिक जहां भी लिखा हुआ हो उस पर टिक कर दो और जल्दी से आगे बढ़ जाओ। अगला क्वेश्चन, रेडियो सक्रिय परिवर्तन में भाग लेता है। अब रेडियो सक्रिय परिवर्तन में कौन भाग लेते हैं? मैंने बता रखा ये एक नाभिकीय गुण है, न्यूक्लियस के अंदर होती है, तो परमाणु के नाभिक भाग लेते हैं। ठीक है, परमाणु के, परमाणु के नाभिक के अंदर से ये घटना होती है। अगला, अच्छा इसमें अगर कुछ अपडेट कराना चाहूंगा तो आपको क्या अपडेट कराऊं, नई नई चीज क्या बताऊं? परमाणु के संयोजी इलेक्ट्रॉन, आपको पता है न्यूक्लियस के चारों तरफ जो बाह्य कक्षा में इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको संयोजी इलेक्ट्रॉन कहते हैं, और संयोजी इलेक्ट्रॉन के अलावा जो अंदर इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको कोर इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। चलो छोड़ो इस चीज को, पता होगी आपको, बता रखी है पिछले लेक्चर में। किसी परमाणु के स्थायी नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या होती है। ओ, ये वाली बात इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको पिछले लेक्चर में एक बात बताई थी कि एन अपॉन पी अगर ग्रेटर देन वन होगा तो अस्थायी होगा, लेकिन ये अस्थायित्व की बात मैंने किसी पर्टिकुलर के लिए बताई थी, सबके लिए नहीं। अगर N upon P greater than one होता तो ये बहुत ज्यादा स्थायी होता, बड़े-बड़े आइटम के लिए बहुत ज्यादा स्थायी है। अगर आपने किसी बड़े आइटम की बात की है कि N upon P greater than one है तो ये भाई स्टेबल है, बहुत ज्यादा स्टेबल है। अगर एन अपॉन पी, मैंने एन अपॉन पी वन की बात की थी कि N upon P is equal to one है, तो इसका मतलब एटम क्या है, स्थायी है, बिल्कुल है, लेकिन ये कैल्शियम तक ही लग पाता, लगभग कैल्शियम तक ही ये कहानी पहुंच पाती है। एन अपॉन पी जो है वो वन होता है, मतलब न्यूट्रॉन जो है लगभग प्रोटॉन के बराबर होते हैं। ये ये कहानी कैल्शियम तक चल पाती है, उससे आगे जैसा आप बढ़ते हो न्यूट्रॉनों की संख्या बढ़नी शुरू हो जाती है। एक्चुअल में ना तो बहुत ज्यादा न्यूट्रॉन होने चाहिए ना बहुत ज्यादा प्रोटॉन होने चाहिए। अगर कोई एक चीज ज्यादा बैठ रही है ना तो एक्चुअल में मसला यही आ जाता है कि अनस्टेबिलिटी आ जाती है न्यूक्लियस के अंदर। अनस्टेबिलिटी कैसा आती है, बहुत जबरदस्त बात है यार, ये बात जाननी चाहिए आप लोगों को कि किस तरह से आती है। मैं यार बताना, चलो इसको बताना चाहूंगा, इसको यही खत्म करूंगा, बताऊंगा।
एक्चुअल में न्यूक्लियस की अगर बात करूँ तो न्यूक्लियस के अंदर देखो न्यूट्रॉन भी होते हैं और प्रोटॉन भी होते हैं। न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, अभी मैं ये मान रहा हूँ कि एक भी न्यूट्रॉन नहीं है, एक एज्यूम कर लो कोई अलग पार्टिकल या अलग आप कोई तत्व एज्यूम कर लो जिसके अंदर प्रोटॉन है और न्यूट्रॉन नहीं है, तो आपने प्रोटॉन प्रोटॉन ले लिए, ये आपने प्रोटॉन ले लिए, ये आप एज्यूम कर रहे हो कोई कोई इमेजनरी एलिमेंट है। अब आपको पता प्रोटॉन के ऊपर प्लस का चार्ज होगा, सबके ऊपर प्लस का चार्ज होगा, नाभिक के अंदर है, किसके अंदर है? नाभिक के अंदर। अब आपको अच्छे से पता है नाभिक के अंदर प्रोटॉन है इसमें, और ना प्रोटॉन के ऊपर प्लस प्लस का चार्ज हो, तो मेरे भाई प्लस प्लस का चार्ज, प्लस प्लस के जब चार्ज पार्टिकल पास में रखा हुआ होगा तो उन पर एक प्रतिकर्षण बल लगेगा, क्योंकि आपने पढ़ रखा ना कुलामिक फोर्स, कुलाम का नियम, जब दो पॉजिटिव पॉजिटिव या निगेटिव निगेटिव चार्ज होते हैं तो उन पर रिपल्शन लगती है, तो ये इसको धक्का देने की कोशिश करेगा, ये इसको, हर कोई एक दूसरे को धक्का देने की कोशिश करेगा, बंधने की कोशिश कोई नहीं करेगा। लेकिन एक और फोर्स रहती है नाभिक के अंदर जिसको कहते हैं नाभिकीय बल, नाभिकीय, नाभिकीय बल इंपॉर्टेंट है, न्यूक्लियर फोर्स बोलते हैं इसको, न्यूक्लियर फोर्स। ये जो फोर्स होती है ना नाभिक के अंदर जितने भी पार्टिकल होते हैं उनके बीच में होती है। अब अगर न्यूक्लियर फोर्स कम हो गई, देखो इसके बीच में न्यूक्लियर फोर्स भी लग रही होगी, लेकिन प्लस माइनस प्लस प्लस की वजह से इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी लग रही होगी, तो दो फोर्स आ गए नाभिक के अंदर इन पार्टिकल्स के बीच में। कौन कौन सी? एक तो लग, लगने वाला रिपल्शन बल जिसको आप कह रहे हो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, दूसरा कौन सा बल लग रहा होगा? न्यूक्लियर बल जिसको आप कह रहे हो न्यूक्लियर फोर्स। अब देखो मैं अलग कलर से दिखा देता हूं। अगर मैं ये कहूं, ये कहूं कि न्यूक्लियर फोर्स जो है वो ज्यादा है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, तो इसका मतलब तो ये हुआ, इसका मतलब तो ये हुआ कि न्यूक्लियर फोर्स तो इन दोनों प्रोटॉनों को बांधे रख रही है, लेकिन इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स दोनों को तोड़ रही है, दोनों को दूर भगाने की कोशिश कर रही है। अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ज्यादा हो जाए तो ये दोनों फैलते फैलते न्यूट्रॉन जो है, दो, सॉरी दोनों प्रोटॉन फैलते फैलते नाभिक को खत्म कर देंगे, नाभिक को तोड़ देंगे। जब नाभिक को तोड़ देंगे तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, नाभिक बहुत ज्यादा अनस्टेबल माना जाएगा, माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा। लेकिन, लेकिन न्यूक्लियर फोर्स अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से ज्यादा हो गई, अगर न्यूक्लियर फोर्स जो न्यू, जो प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में एक दूसरी फोर्स भी लगती है न्यूक्लियस के अंदर जिसको न्यूक्लियर फोर्स कहते हैं, अगर वो बहुत ज्यादा है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है तो दोनों प्रोटॉन कहीं नहीं जाएंगे, दोनों प्रोटॉन कहीं नहीं जाएंगे, न्यूक्लियस के अंदर रहेंगे। लेकिन अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ज्यादा हो गई तो भाई ये टूट जाएंगे। तो होता क्या है, होता क्या है, अगर मैं कह रहा हूं न्यूक्लियर फोर्स ज्यादा है तो ये स्थायी, स्थायी होगा, स्थायी, हमारा नाभिक स्थायी होगा। लेकिन अगर मैं ये कहूं कि न्यूक्लियर फोर्स कम है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, तो ये अस्थायी हो जाएगा, अस्थायी, अस्थायी हो जाएगा तो फिर अस्थायी जब हो जाएगा तो फिर क्या होगा? न्यूक्लियस टूट जाएगा। इसीलिए इसके अंदर न्यूट्रॉनों का होना ज़रूरी है, नाभिक के अंदर न्यूट्रॉनों का होना ज़रूरी है, क्योंकि जैसे ही न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन नाभिक के अंदर आ जाएँगे तो नाभिक के अंदर जो नाभिकीय बल है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि नाभिकीय बल जो होता है वो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन और प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में लगने वाला एक बल होता है। जब न्यूट्रॉन इसके अंदर आ गए, जब न्यूट्रॉन इसके अंदर आ गए तो अब नाभिकीय बल बहुत ज़्यादा हो जाएगा और जो इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन फोर्स था वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, जिसकी वजह से न्यूक्लियस हमारा बिल्कुल स्टेबल हो जाएगा। तो अब आपने ये वाली बात समझ ली कि स्टेबिलिटी जो हो रही है न्यूट्रॉन के होने से हो रही है। अगर न्यूट्रॉन नहीं होता तो भाई नाभिक फट चुका होता, नाभिक खत्म हो चुका होता। तो न्यूट्रॉन का होना बहुत ज़रूरी है। जितने ज़्यादा न्यूट्रॉन होंगे उतने ही ज़्यादा अच्छे से नाभिक बंधा हुआ होगा, क्योंकि न्यूक्लियर फोर्स एग्जिस्टेंस में आ जाएगा बहुत ज़्यादा अच्छे से। ये वाली बात आपने समझ ली। अब देखो, मैं ये कह रहा हूँ कि न्यूट्रॉन ज़्यादा है प्रोटॉन से, तो इसका मतलब तो ये हुआ कि हमारा नाभिक क्या हो गया, बड़े बड़े नाभिक। ये छोटे नाभिक की अगर बात करोगे तो एन अपॉन पी वन मिलेगा, लेकिन हमारा नाभिक क्या होगा, न्यूट्रॉन अपॉन प्रोटॉन का रेशियो एक से ज़्यादा होने का मतलब ये है कि हमारा नाभिक स्थायी है। जब स्थायी है तो इसका मतलब ये भी तो हो सकता, इसका मतलब ये है कि न्यूट्रॉन किससे ज़्यादा है, प्रोटॉन से, तभी तो रेशियो एक से ज़्यादा आएगा, तो हमारा नाभिक क्या होगा, स्थायी होगा। तो इस क्वेश्चन में तो यही पूछ रहा है कि स्थायित्व के लिए क्या ज़रूरी है, तो हम ये कहेंगे कि न्यूट्रॉन जो है प्रोटॉन से ज़्यादा होने चाहिए, तो हमारा नाभिक क्या होगा, स्थायी होगा। अगर ऐसा नहीं हुआ तो भाई स्टेबिलिटी कहीं ना कहीं अफेक्ट हो जाएगी। अगर N upon P one ratio one की बात करोगे तो ये लगभग कैल्शियम तक लगता है। इसका मतलब ये है कि कैल्शियम तक न्यूट्रॉन जो है प्रोटॉन के बराबर होते हैं। जैसे कि आप 20 कैल्शियम 40 की बात करोगे तो इस 40 के अंदर जो है 20 न्यूट्रॉन है और 20 ही क्या है, प्रोटॉन है, तो यहाँ से रेशियो वन निकल कर आ जाएगा। तो ये लगभग वन रेशियो वन जो है ना, एन अपॉन पी की वैल्यू वन होती है, तो ये लगभग कैल्शियम तक, तक ही होती है, ये उससे पहले वाले एलिमेंटों के अंदर, तो वो तो अपने आप में स्टेबल ही है। लेकिन अगर बात करोगे बड़े आइटम्स की तो भाई न्यूट्रॉनों का ज्यादा होना जरूरी है, ज्यादा होना, ठीक है। अच्छा, न्यूट्रॉन ज्यादा होते हैं तो भाई जो बीटा डीके होता है ना, एक्चुअल में बीटा डीके, बीटा डीके अनस्टेबिलिटी की वजह से उसमें न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट होता है। अब आप कहोगे न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट हो गया, ये तो गजब हो गया। तो भाई प्रोटॉन उस कंडीशन में कम होते हैं, न्यूट्रॉन का प्रोटॉन में कन्वर्ट होना ही जरूरी होता <laughs> बीटा डीके के अंदर। कभी मौका मिला तो इसके ऊपर भी तफसील से बात होगी, फिलहाल तो ये आपने बात जान ली। अब देखो इसमें किसी परमाणु के स्थायी नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या, प्रोटॉनों की संख्या न्यूट्रॉनों से क्या होनी चाहिए, कम होनी चाहिए। तो न्यूट्रॉनों की संख्या से कम होनी चाहिए। ये क्वेश्चन हालाँकि पूछा नहीं गया है, लेकिन देखो क्वेश्चन जानदार है, कितना कितना जानदार है क्वेश्चन है यार। चलो आगे देखते हैं। हमसे कह रहा है रेडियोधर्मिता की यूनिट क्या है। रेडियोधर्मिता की यूनिट, हर चीज की अपनी एक यूनिट होती है, इकाई होती है जिसको जिसमें मेजर करते हैं। ऐसे ही रेडियो एक्टिविटी की यूनिट है। अब वो यूनिट क्या है, रेडियो एक्टिविटी की देख लेते हैं। ये रेडियो एक्टिविटी की यूनिट बोलते हैं बैकरल। क्या होती है, रेडियो एक्टिविटी की जो यूनिट होती है वो होती है बैकरल, क्योंकि हेनरी बैकरल ने इसकी <laughs> रिसर्च की थी तो उन्हीं के नाम पे बैकरल आ गई, ठीक है। बी क्यू जिसको आप कहते हैं बैकरल। बैकरल को आप दूसरी तरह से भी कह सकते हो, क्या एक्चुअल में इसमें एक चीज और चलती है, क्यूरी। क्या चलती है? क्यूरी। एक क्यूरी जो होती है वो होती है three point seven into ten की पावर टेन विघटन, विघटन प्रति सेकंड। अगर एक सेकंड में इतने विघटन हो रहे हैं तो उसको कहेंगे एक क्यूरी, विघटन प्रति सेकंड। विघटन प्रति सेकंड कह दो या, या कह दो बैकरल, बैकरल। तो इसका मतलब विघटन प्रति सेकंड को क्या बोलते हैं? बैकरल कहते हैं। बात सिंपल सी है भाई, रेडियो एक्टिव एलिमेंट के होते हैं, विघटित तो होते हैं वो, तो विघटन एक सेकंड में कितना हो रहा है, ये बैकरल हो गया, ये यूनिट है। तो लेकिन ये वैल्यू याद रख लेना, एक क्यूरी विघटन प्रति सेकंड। आपको बताया ना रेडियम की खोज किसने की थी? मेरी क्यूरी ने की थी। ये वाली बात भी याद रखना, Marie Curie, Pierre Curie, Marie Curie. Radium की खोज पिच ब्लेंड से की गई थी। रेडियम की खोज कहां से हुई थी? रेडियम की रिसर्च जो हुई थी, रेडियम जो निकाला गया था वो निकाला गया था पिच ब्लेंडे नामक पदार्थ से, ठीक है। बहुत ज्यादा पिच ब्लेंडे लिया था तब जाकर थोड़ा सा रेडियम निकला था। इसको पर इन्हें नोबेल प्राइज भी मिला था, ठीक है भाई। तो फिलहाल इसका जो आंसर निकल कर आएगा वो क्यूरी निकल कर आएगा। हालांकि अगर आपको ना भी पता हो तब भी आप सही लगा दो। कैसे रेडियो एक्टिविटी का तो एंगस्ट्रॉन्ग होगा नहीं, एंगस्ट्रॉन्ग का मतलब होता है दस की घात माइनस दस मीटर। कैंडेला तो होगा नहीं, कैंडेला फंडामेंटल यूनिट है, ये ज्योति तीव्रता का होता है। फर्मी जो होता है वो दस की घात माइनस पंद्रह को बोलते हैं, दस की घात माइनस पंद्रह मीटर को क्या बोलते हैं? फर्मी बोलते हैं। तो ये भी नहीं होगा, ये दूरी की मात्रा का जाहिर सी बात है क्यूरी हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, जिसमें हमसे क्या रखा, क्वेश्चन बहुत सारे। रेडियोधर्मी, रेडियोधर्मी तत्व किसका उत्सर्जन करते हैं? आपको पता है ना रेडियोधर्मी तत्व जो होते हैं वो किसका उत्सर्जन करते हैं? अल्फा बीटा तथा गामा विकिरण का। किसने पूछा? एसएससी ने। आप तो उड़ा दोगे यार, मुझे पूरी उम्मीद है रेडियो एक्टिविटी का बस क्वेश्चन मिल जाए आपको, आप नाचना शुरू कर दोगे क्योंकि आपसे आता है। अल्फा और बीटा किरणों की खोज किसने की थी? अल्फा बीटा, अरे गामा क्यों भूल गए भाई, गामा भी है। किसके द्वारा थी? रदरफोर्ड के द्वारा। अगला, किस वैज्ञानिक ने गामा किरण, अरे अलग से दे दिया इन्होंने, रदरफोर्ड द्वारा। चलो अगला क्वेश्चन और, निम्न में कौन रेडियो सक्रिय किरण हीलियम नाभिक के समकक्ष होता है? एक्चुअल में जो हमारे अल्फा पार्टिकल होते हैं, अल्फा पार्टिकल्स जो होते हैं वो कुछ और नहीं, वो हीलियम का नाभिक ही होते हैं। हीलियम का नाभिक, हीलियम का नाभिक। अब देखो हीलियम का नाभिक कैसा बनता, बताऊं आपको हीलियम का नाभिक कैसा बनता। भाई आपको पता है हीलियम के नाभिक के अंदर, नाभिक के अंदर दो न्यूट्रॉन होंगे, दो प्रोटॉन होंगे।
और बाह्य कक्षा, जो पहली वाली कक्षा है, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? इसमें दो इलेक्ट्रॉन होंगे। क्या होंगे? दो इलेक्ट्रॉन होंगे। जब इन दोनों इलेक्ट्रॉनों को निकाल दिया जाता है तो सिर्फ़ नाभिक नाभिक बचता, जिसको आप कहते हो एच ई प्लस टू ठीक है? तो इस नाभिक नाभिक के अंदर क्या होते हैं? प्रोटॉन होते हैं, न्यूट्रॉन होते हैं। इसको कहा गया है अल्फ़ा पार्टिकल। बहुत सारे बच्चों को ये नहीं पता होगा कि ये हीलियम नाभिक क्या है, ये नाभिक नाभिक क्या है। <laughs> ठीक है भाई, देख लें आप, ये है alpha particle, alpha particle particle, ठीक है, ये है हीलियम नाभिक। समझ में आ गया होगा। तो अल्फ़ा किरण जो होती है वो एक्चुअल में हीलियम का न्यूक्लियस होती है। अल्फ़ा किरण क्या होती है? हीलियम का न्यूक्लियस होती है। अगला क्वेश्चन जिसमें हमसे कह रहा है नाभिक से निकलने वाले विकिरणों में से कौन, किसकी भेदन क्षमता सर्वाधिक होती है? भेदन क्षमता, यार मैं जब आपको रेडियो एक्टिविटी पढ़ा रहा था, मैं यहाँ, मैं दूसरे पेज से पहुँच जाता हूँ, ए यहाँ मैं ये वाली बात आपको बताने से रह गया। एक्चुअल में जिसकी स्पीड जितनी ज्यादा होगी उसकी, अब देखो भेदन क्षमता बहुत ज्यादा होगी, है ना। भेदन क्षमता जो होती है ना वो स्पीड से पता लगता, जिसकी स्पीड जितनी ज्यादा उसकी भेदन क्षमता उतनी ज्यादा। अब देखो यार कोई हल्की स्पीड से आ रही है तो वो क्या भेद पाएगी क्या, और एक बहुत तेजी से आ रही है तो वो भेद देगी। आप छोटी सी गोली लोहे की फेंक कर मारो तो वो उसकी वो तो नहीं बढ़ेगी आपकी बॉडी के अंदर, लेकिन अगर आप बंदूक से मार दोगे तो वो आर पार हो जाएगी। तो भेदन क्षमता उसकी ज्यादा होगी जिसकी वेलोसिटी ज्यादा। तो भेदन क्षमता जो होती है ना गामा की, गामा की भेदन क्षमता, भेदन क्षमता सर्वाधिक, सर्वाधिक, ठीक है, गामा की भेदन क्षमता सर्वाधिक। तो भेदन क्षमता में गामा की सर्वाधिक हो गई। और जो सबसे भारी होता है इसमें सबसे भारी जो है वो है अल्फा, अल्फा कण। कौन सा है? अल्फा कण। अगर भारी में देखोगे तो अल्फा कण, उसके बाद बीटा, और सबसे हल्का होता है गामा। गामा एक्चुअल में जो अल्फा होता है जिसकी भेदन क्षमता सबसे ज्यादा होती है वो सबसे हल्का होता है, इसलिए वो तेजी से भाग गया। लेकिन यहां पर आता है आयनन, आयनन क्षमता, आयनन क्षमता जो आयनित कर दे, आयनन क्षमता उसकी होगी जो जिसका वजन ज्यादा होगा। क्योंकि आपसे कहूं मैं आप, आपको खड़ा कर दूं और मैं आपके पास छोटी सी बॉल फेंक कर मारूं और एक बड़ी सी बॉल फेंक कर मारूं, किसमें आपकी हालत ऐसी सी ऐसी हो जाएगी, मर गया। बड़ी वाली बॉल में ना तो बस जिसका वजन ज्यादा हो भाई उसकी आयनन क्षमता भी ज्यादा। तो अल्फा किरण की आयनन क्षमता सबसे ज्यादा होती है, सबसे ज्यादा। ये वाली बात आपको मैं लिख के दे रहा हूं, सबसे ज्यादा। ये वाले क्वेश्चन दोनों रखे हुए मिल जाएंगे, इसलिए मैंने यहां पर लिख दिया। फिलहाल अभी हम जो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे कौन सा था भाई वो वो क्वेश्चन शायद थर्टीन था। किसकी भेदन क्षमता सर्वाधिक होती है? तो भेदन क्षमता किसकी सर्वाधिक होगी? गामा किरणों की। गामा किरणों की भेदन क्षमता। अगर भेदन क्षमता का ऑर्डर देखोगे, ऑर्डर, भेदन क्षमता का ऑर्डर देखना पड़ रहा बार बार, भेदन क्षमता का ऑर्डर, तो सबसे ज़्यादा किसकी होगी? गामा किरण की, गामा रे की सबसे ज़्यादा, फिर बीटा रे, क्योंकि बीटा रे बीच में आती हैं, ये हर तीनों केस में बीटा रे बीच में, फिर गामा रे, सॉरी गामा रे तो आ गई, ये आएगी अल्फा, अल्फा रे। तो ये तो हो गई इनकी भेदन क्षमता। अगर आयनन क्षमता की बात करोगे, क्या आयनन क्षमता, अगर आयनन क्षमता की बात करोगे तो इसका उल्टा हो जाएगा, अल्फा रे की सबसे ज्यादा हो जाएगी, then beta ray, then gamma ray. Gamma ray का आयनन, आयनन ये गैसों को कम आयनित करती है, अल्फा गैसों को ज्यादा आयनित कर देती है, ठीक है। तो यहां से हमसे पूछा था भेदन क्षमता, वो हमने बता दिया। अब आगे बढ़ते हैं, आधे क्वेश्चन में पूछे यार, इतना डिस्कशन करने के बाद वीडियो लंबी हो जाएगी भाई, एक घंटे के आसपास की हो जाएगी। अल्फा किरणें हैं H E plus two ion, बता चुका हूं, हीलियम के आयन को ही बोलते हो आप अल्फा किरण, बता चुका हूं, अब नहीं बताऊंगा। अल्फा किरणों पर उपस्थित आवेश है, बताओ एच ई प्लस टू का मतलब यही है ना, दो इलेक्ट्रॉनों के बराबर प्लस का टू ई, तो इलेक्ट्रॉन के जस्ट डबल, इकाई ऋण आवेश नहीं, इनमें से कोई नहीं, नहीं, दो इकाई धनावेश ये है, दो इकाई धनावेश होता है क्योंकि प्लस का होता, ठीक है, प्लस का, क्योंकि प्रोटॉन बचे हुए हैं सिर्फ उसके पास, तो प्लस का टू ई। बीटा किरणें बनी होती हैं, आपको पता है बीटा किरणें माइनस वन ई जीरो या फिर माइनस का वन बी जीरो ऐसे दिखाते हैं, तो ये कुछ नहीं है एक्चुअल में, ये सिर्फ इलेक्ट्रॉन है। ये क्या है? ये इलेक्ट्रॉन है। तो आप कह सकते हो बीटा किरणें किससे बनी होती है? ऋण आवेशित कणों से मिलकर बनी हुई होती हैं, क्योंकि ऋण आवेशित कण दिखाई दे रहे हैं आपको ये, ठीक है। और आपको मैंने बता भी दिया था जो बीटा किरणें थी वो किसकी तरफ मुड़ी थी, आपने ध्यान दिया हो तो प्लस की प्लेट की तरफ को, प्लस की प्लेट की तरफ को वो ही मुड़ेगा, मुड़ेगा जिसके ऊपर माइनस का चार्ज होगा। निम्न में से किसके उत्सर्जन से समस्थानिक आइसोबार्स का निर्माण होता है? अच्छा खासा क्वेश्चन है, इसके बारे में जान लेते हैं। देखो जब अल्फा किरण निकलती है, जब अल्फा किरण नाभिक से निकलती है तो नाभिक मान लेते हैं एक्स है, एक्स मत लो, नाभिक को एक्स मत लो। गाइस ये मेरा कैमरा रुक गया था, जल्दी से स्टार्ट देख लेते हैं। हमसे कह रहा है निम्न में से किसके उत्सर्जन समस्थानिक, जिसको बोलते हैं आइसोबार। समस्थानिक की आपको डेफिनेशन पता होनी चाहिए। आइसोबार, आइसोबार उसको बोलते हैं जिसका मास नंबर सेम रहता। आइसो मतलब होता है सेम, बार का मतलब होता है उसका मास नंबर। तो इसका मतलब मास नंबर क्या होना चाहिए, मास नंबर वो सेम रहना चाहिए, तो, तो वो तो आइसोबार्स कहलाते हैं। जैसे कि अगर मैं ये कहूँ एक्स और ये कह दूँ वाई, इसका मास नंबर भी ए है, इसका मास नंबर भी ए है, इसके पास आठ इलेक्ट्रॉन है, इसके पास नौ इलेक्ट्रॉन है, तो ये आइसोबार कहलाएंगे, ठीक है। अब देखिएगा अगर मैं कह रहा हूं कि अल्फा किरण निकलती है तो देखो ध्यान सुन लो, सारे क्वेश्चन इसके भी ऐसे हो जाएंगे। ये मास नंबर लिख देता हूं, मास नंबर ए है, परमाणु क्रमांक ए है। जब अल्फा पार्टिकल निकलता, एक अल्फा पार्टिकल निकल गया, अच्छा अल्फा पार्टिकल क्या होगा, टू एच ई फोर, दो प्रोटॉन होंगे और इसमें दो क्या होंगे, न्यूट्रॉन होंगे, तो चार मास नंबर में चार की कमी करके जाएगा, न्यूट्रॉन के साथ प्रोटॉन भी है, ये दो इलेक्ट्रॉन है।
जब एक अल्फा पार्टिकल निकलता है तो दो की कमी कर गया था परमाणु क्रमांक में, चार की कमी करके जाता है मास नंबर में। तो जब एक अल्फा पार्टिकल निकलेगा, अल्फा पार्टिकल, तो ये नया एलिमेंट बन जाएगा वाई, जिसका मास नंबर जो हो जाएगा वो चार से कम हो जाएगा और परमाणु क्रमांक में दो की कमी निकल कर आ जाएगी। तो ये तो अल्फा पार्टिकल के साथ हो रहा है। अल्फा पार्टिकल के साथ साथ अगर बीटा पार्टिकल की बात करूं, बीटा की, बीटा किरण का जब उत्सर्जन होता है, बीटा किरण का, तो मान लेते हैं ये एक्स है, ये जेड है और ये ए है, और यहाँ से बीटा किरण निकली है। क्या निकली है? बीटा किरण। तो होगा क्या, जो नया एलिमेंट बनेगा उसका मास नंबर तो वही रहेगा, लेकिन परमाणु क्रमांक में एक ही वृद्धि हो जाएगी। ये वाला बात याद रख लें। बीटा के साथ साथ गामा किरण की अगर बात करें, गामा किरण, गामा किरण क्या होती है, ये इसको एक्स कह लेते हैं, ये जेड और ये ए। जब गामा किरण निकलती है, गामा किरण, तो किसी तरह का कोई बदलाव नहीं आता, तो ये भी एक्स रहेगा, जेड और ये, तो किसी तरह का कोई बदलाव नहीं आता। जब गामा किरण निकलती है किसी तरह का कोई बदलाव नहीं, लेकिन बीटा किरण और एक्स अल्फा किरणों के निकलने से बदलाव हो जाते हैं, बदल जाते हैं एलिमेंट के मास नंबर और एटॉमिक नंबर। इंपॉर्टेंट बात यह है कि अल्फा किरण, किरण जब निकल रही है तो यार मास नंबर में चार की कमी क्यों हो रही है? गाइस आपको मैंने अभी बताया था कि जो अल्फा पार्टिकल होते हैं, अल्फा पार्टिकल जो होते हैं, क्या मैंने क्या बताया, अल्फा पार्टिकल जो होते हैं उनको आपने क्या कह रखा, वो हीलियम का न्यूक्लियस होता है। क्या होता है? हीलियम का न्यूक्लियस। अब आपको पता है, इसको मैं टू एच ई फोर से दिखाऊंगा, टू एच ई फोर, ये तो अल्फा पार्टिकल है, लेकिन हीलियम का न्यूक्लियस तो एच ई प्लस टू से दिखाऊंगा। अब देखो इसमें क्या है, जब अल्फा पार्टिकल निकल रहा होगा तो बताओ न्यूक्लियॉन्स कितने होते हैं अल्फा पार्टिकल के अंदर? चार। तो चार तो वो न्यूक्लियॉन्स कम करके जाएगा, मतलब दो प्रोटॉन लेके आएगा, दो न्यूट्रॉन लेके आएगा। जब ऐसा कर रहा होगा तो दो एटॉमिक, दो एलिमेंट के परमाणु क्रमांक में भी कमी करके चला जाएगा। तो जेड में कितने की कमी आ जाएगी? दो, जबकि मास नंबर कितने से कम हो जाएगा? चार से। अच्छा दूसरा है बीटा किरण। बीटा किरण क्या होते हैं? एक तरह के इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब ये इलेक्ट्रॉन कहां से आ गए? हाँ, इसके ऊपर चर्चा चल रही थी कि न्यूक्लियस के अंदर इलेक्ट्रॉन कहां से। गाइस आपको बता दूं, अगर आपने न्यूक्लियस को ध्यान से समझा हो, देखो न्यूक्लियस के अंदर क्या होते हैं, मैं बीटा किरण की बात कर रहा हूं। न्यूक्लियस के अंदर न्यूट्रॉन भी होते हैं, प्रोटॉन भी होते हैं। न्यूक्लियस के अंदर क्या होते हैं? न्यूट्रॉन भी होते हैं, जब प्रोटॉन भी होते हैं। अब जब प्रोटॉन न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो रहा होता है, गाइस मेरी बात ध्यान से सुनना, जब प्रोटॉन न्यूट्रॉन में कन्वर्ट होगा, प्रोटॉन किस में कन्वर्ट होगा? न्यूट्रॉन में। तो ये वाली बात तो आपको समझ में आती है कि प्रोटॉन न्यूट्रॉन में कन्वर्ट होगा, ठीक है भाई, वहां से फिर एक प्लस का पार्टिकल निकल जाएगा। लेकिन अगर मैं ये कहूं कि न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट हो रहा है, न्यूट्रॉन जब प्रोटॉन में कन्वर्ट होगा तो प्रोटॉन के ऊपर प्लस का चार्ज आना चाहिए। अब न्यूट्रॉन पर प्लस का चार्ज जितना आएगा उतना भाई मुझे एक्सटर्नल, उतना मुझे एक्सटर्नल निगेटिव चार्ज भी तो चाहिएगा। तो बैलेंस के लिए न्यूक्लियस से जितना न्यूक्लियस के अंदर पॉजिटिव चार्ज बढ़ा उतना ही निगेटिव चार्ज निकल जाता है। इसलिए आपने देखा होगा जब न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट हुआ तो प्रोटॉन मतलब परमाणु क्रमांक में वृद्धि करके जाएगा, क्योंकि जितने प्रोटॉन होते हैं उतने इलेक्ट्रॉन भी होते हैं। तो जितने प्रोटॉन हुए न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट हुआ तो इसका मतलब एक प्रोटॉन बढ़ गया। जब एक प्रोटॉन बढ़ गया तो पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया। अब उतना ही निगेटिव चार्ज न्यूक्लियस से निकल कर चला जाता है, जिसको आप कहते हो बीटा किरण, ठीक है, ये होता है। तो इसीलिए परमाणु क्रमांक में वृद्धि हो जाती है। परमाणु क्रमांक में वृद्धि क्यों? क्योंकि न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट हो गया, न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट हो गया, इसलिए परमाणु क्रमांक में एक क्या हो गई, वृद्धि हो गई। अगर अब भी नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं यार, फिर कभी समझ में आ जाएगा, लेकिन आ जरूर जाएगा। तो हमसे कह रहा है कि बताओ, अब देखो आइसोबार उसको बोलते हैं जिसके मास नंबर सेम हो, तो यहां तो मास नंबर बदल गए, यहां मास नंबर बदल गए, तो इसने हमें समस्थानिक नहीं दिए, हमसे समभारिक की बात हो, समभारिक नहीं दिए। अच्छा इसमें देखो, इसमें ए है और इसमें भी है, तो इसका मतलब ये समभारिक है, ये आइसोबार है। तो इससे ये पता लगा कि जो बीटा किरण निकलती है, बीटा किरण निकलती है तो वो क्या बना के जाती है, वो बना के जाती है समभारिक। तो ये हो जाएगा इसका आंसर बीटा किरण। ये क्वेश्चन पूछा नहीं गया लेकिन जानदारा बहुत था। अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है निम्नलिखित में से किसके उत्सर्जन से किसी तत्व का परमाणु क्रमांक एक बढ़ता है? तो बताओ किसका बढ़ता है? बीटा किरण निकलती है, अभी समझाया था पिछली वाली उसमें स्लाइड में, जब बीटा किरण निकल रही तो परमाणु क्रमांक में वृद्धि कितने की हो रही है, एक की, क्योंकि न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट हो रहा था। तो भाई इसका क्या आंसर हो जाएगा, बीटा कण। अगला, अगला निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होती है? ऋणात्मक आवेश होती है, होती है, ठीक है, किसमें ऋणात्मक आवेश, आवेश होती है? अल्फा पार्टिकल पर आपको पता है प्लस का दो चार्ज पाया जाता है, प्लस का टू ही। बीटा किरण जो होती है माइनस का वन बीटा जीरो, इसको ऐसे लिख दो, माइनस का वन बीटा जीरो, तो यही भाई माइनस है। बीटा किरण जो होते हैं ये कुछ नहीं, नाभिक से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन ही होते हैं। गामा तो न्यूट्रल है और एक्स किरण जो होती है, हमसे पूछा निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होती है, तो यहां बात आ जाएगी बीटा की, बीटा इसका आंसर हो जाएगा सही, ठीक है भाई। अगला, इलेक्ट्रॉन का समरूप कौन है? इलेक्ट्रॉन का समरूप अभी आपको बताया बीटा पार्टिकल होता, बीटा पार्टिकल कुछ नहीं, निकलने वाले इलेक्ट्रॉन ही है नाभिक से। अगला क्वेश्चन, समान ऊर्जा की अल्फा किरणों की तुलना में बीटा किरणों की भेदन क्षमता अधिक होती है, क्योंकि देखो आपको मैंने बता रखा था भेदन क्षमता के बारे में, भेदन क्षमता के बारे में समान ऊर्जा की अल्फा किरणों के मुकाबले बीटा किरणों की भेदन क्षमता अधिक होती है। भेदन क्षमता बीटा की क्यों अधिक होगी? आपको मैंने भेदन क्षमता का ऑर्डर बताया था ना, बीटा बीच में आती है तो भेदन क्षमता उसकी ज्यादा होती है जिसके अंदर वजन कम होता है, जिसका मास कम होता है। हल्की चीज तेज भाग जाएगी, है ना, बताया था ना, हल्की चीज तेज भाग जाएगी। अब ये कह रहा है कि भाई समान ऊर्जा की अल्फा किरणों के मुकाबले बीटा किरणों की भेदन क्षमता अधिक क्यों होती है? क्योंकि बी-, बीटा किरणों की स्पीड का ज्यादा होती है, बीटा की स्पीड ज्यादा होगी क्योंकि इसका मास कम होगा, वजन कम होगा। तो देख लो, बीटा किरणें ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन से नहीं भाई, बीटा किरणों का द्रव्यमान नगण्य होने से उनका वेग अधिक होता है। तो सीधी सी बात यही आ गई समझ में, ये क्वेश्चन भी नहीं पूछा गया। अगला, बीटा किरणें किस प्रकार का आवेश वहन करती हैं? आपको पता है अच्छे से, बीटा किरणें, बीटा पार्टिकल निगेटिव आवेश, ऋणात्मक। अगला, अगला, जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है गाइस, इससे अगला जो लेक्चर आएगा उसमें मैं अब इतना लंबा चौड़ा डिटेल नहीं बताऊँगा, क्योंकि जो बताना था बता दिया, ये लेक्चर लंबा होता है पहला वाला, बता दिया यार। अब गामा किरणें किससे बनी होती हैं? गामा किरणें बताओ किससे बनी होती, बनी होती हैं? ये एक तरह की विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं जिनको आप फोटोन कहते हैं। ये वाला क्वेश्चन यूपीएससी ने सीपीएफ में पूछ लिया 2015 में। इस तरह की मजेदार वीडियो, इस तरह की मल्टी कॉन्सेप्चुअल वीडियो यार क्यों नहीं देखा कोई? आप लोग दूसरों को रिकमेंड करें कि भाई आपकी एक वीडियो चैप्टर भी क्लियर करा कर चली जाएगी, साथ में उसके एमसीक्यू भी क्लियर करा के चली जाएगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज है, इसलिए मैंने कह रखा है अगर आप पूरी की पूरी केमिस्ट्री, पूरी की पूरी फिजिक्स मेरे थ्रू ल्यूसेंट से पढ़ लेते हैं तो भाई ये मैं गारंटी ले रहा हूं कि आपका क्वेश्चन किसी भी मुकाम पर आकर गलत नहीं हो सकता। गवर्नमेंट एग्जाम का अगर दे रहे हैं तो आप गलत नहीं होगा। अगर इन दो मतलब ल्यूसेंट से ही हटके आ जाए क्वेश्चन वो एक अलग बात है, लेकिन इन चैप्टर से हटके नहीं आएगा और जो क्वेश्चन बनेंगे वो यहीं से बनेंगे, भले ही उनका लैंग्वेज चेंज कर दिया जाए। तो इस तरह की वीडियो देखने के लिए जरूर हमें सब्सक्राइब करें और हमारे साथ बने रहिएगा।